लाइव हो रहा है। नमस्कार। आज हमारे हिंदुस्तान के इतिहास का एक खास दिवस है। हिंदुस्तान के पराक्रम के प्रतीक पुरुष श्री सुभाष चंद्र बोस के जन्म का दिन। और सुभाष चंद्र बोस ने क्या नारा दिया, आप उनके नारे की ओर चलकर देखें तो जो हिंदुस्तान की सेना, हिंदुस्तान की नौ, हिंदुस्तान के जितने नवयुवक हैं, हिंदुस्तान के जो वर्दीधारी लोग हैं, उन लोगों के बीच का आपने संबोधन सुना है। कहते हैं एक दूसरे को जय हिंद। जय हिंद सुभाष चंद्र बोस का दिया हुआ संबोधन है। सुभाष चंद्र बोस का इतिहास कई सारे रंगों में रंगा हुआ है। कुछ लोग सुभाष चंद्र बोस को राष्ट्रीय आंदोलन के महानायक के आगे देख नहीं पाते। कुछ लोग सुभाष चंद्र बोस को जब रंगने लगते हैं तो उन्हें फांसीवाद के रंग में रंग देते हैं। कुछ सुभाष चंद्र बोस को कई प्रकार के तिलस्मों में कैद करके पढ़ते हैं। क्या है उनकी विचारधारा? एक बहुत बड़ा विवाद इस बात को लेकर रहता है कि सुभाष चंद्र बोस सुभाष चंद्र बोस एक ऐसे नेता थे जो भारत की आज़ादी के वक्त यदि जिंदा होते और भारतीय राष्ट्रीय राजनीति में होते तो क्या वो भारत के प्रधानमंत्री होते? यदि सुभाष चंद्र बोस भारत का प्रधानमंत्री होते तो उनकी नीतियां क्या होती? मैं आज की चर्चा इस तरीके से करना चाहता हूं कि जिसमें सुभाष चंद्र बोस से संबंधित जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं, हम उन क्वेश्चंस को कवर कर सकें। यानी कि इसका दो पार्ट्स हैं। पार्ट नंबर वन कि हम इतिहास की बातें तो करेंगे। पार्ट नंबर टू कि हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि सुभाष चंद्र बोस की विचारधारा क्या है और सुभाष चंद्र बोस को यदि हम सिर्फ इतने तरीके से पढ़ें कि वो हिंदुस्तान के राष्ट्रीय आंदोलन के लिए लड़ने मरने के लिए तैयार रहने वाले एक योद्धा थे, तो ये सुभाष चंद्र बोस जैसे बहुत बड़े व्यक्तित्व वाले व्यक्ति के साथ में न्याय नहीं।
तो सबसे पहला तो एक सामान्य सफर जो सुभाष बाबू के जीवन का है कि वो 21 जनवरी के, सॉरी 23 जनवरी के दिन पैदा होते हैं और वर्ष कौन सा, जवाहरलाल नेहरू और वो सब कॉन्टेम्प्ररी नज़र आते हैं, वो मौलाना आज़ाद सब कॉन्टेम्प्ररी नज़र आते हैं। नेहरू थोड़े बड़े थे और बड़े होने के नाते नेहरू को सुभाष बाबू अपने संबोधनों में कई दफ़ा बड़े भाई भी कहते थे। तो आप देखेंगे कि सुभाष बाबू का जन्म हो रहा है अठारह सौ सत्तानवे में और उनकी मृत्यु होती है 1945 में। मोटे तौर पर 48 वर्ष की आयु, 50 भी नहीं छू पाया जो इंसान, वह इंसान पचासों हजार साल के इतिहास के लिए अपना नाम दर्ज करके गया। तो इस बीच की अवधि में उन्होंने क्या-क्या किया? कहते हैं कि सुभाष कम जिए लेकिन बहुत जिए। तो सुभाष ने अपनी पढ़ाई की शुरुआत तो एक एंग्लिकन स्कूल में किया, वहां से फिर प्रेसिडेंसी कॉलेज की ओर जाते हैं। प्रेसिडेंसी कॉलेज के अंदर उन्होंने जो शानदार परफॉर्मेंस किया, फिलॉसफी में वो पढ़ाई किए थे। वहां से निकलकर वो फिर इंपीरियल सिविल सर्विसेज की तैयारी करने के लिए चले गए लंदन, उसमें वो सेलेक्ट हुए। उस समय भारत के किसी व्यक्ति का इंपीरियल सिविल सर्विसेज में सेलेक्ट होना एक रेयर केस होता था और सुभाष बाबू न सिर्फ सेलेक्ट हुए बल्कि फोर्थ रैंक के साथ सेलेक्ट हुए। अब इतने बड़े एग्जाम में पास करने के बाद सुभाष बाबू का क्या दिशा संभव है? तो सुभाष बाबू ने जो दिशा पकड़ी है वो फिर सिविल सर्विसेज की नहीं पकड़ी। तो आप सोच के दंग रह जाएंगे कि उन्होंने इतने बड़े एग्जाम को क्लियर किया और क्लियर करने के बाद कह दिया कि मैं तो नौकरी नहीं करूंगा। What is the reason? After stamping his talent on the chest of the competition, he listened the voice from his within. अपनी आत्मा के अंदर की आवाज को सुने और अपनी आत्मा की आवाज सुनते हुए उन्होंने ये तय किया कि मैं आखिर उस सरकार की सहायता में अपनी जिंदगी कैसे खर्च कर सकता हूं जिसके भाव से, जिसके विचार से, जिसके व्यवहार से मैं बिल्कुल ही असहमत हूं। आप तीनों शब्दों को मार्क करिए। उनका ये ख्याल है कि यह सरकार भाव से, विचार से, व्यवहार से सभी स्तर पर भारतीयों के विरुद्ध है और मैं भाव, विचार, व्यवहार सभी स्तरों पर भारतीयों के लिए जीना चाहता हूं।
और जरूरत पड़ी तो मरना चाहता हूं। ऐसी स्थिति में मैं इस सरकार के साथ में खुद को खर्च नहीं कर सकता। यहीं से बात आप नोट कर सकते हैं कि वो कितना पराक्रमी आदमी है कि जो उस समय के विश्व के सबसे लिक्विडेटिव जॉब को छोड़ देता है। लेकिन आप गौर करके देखेंगे कि ये सारी कहानियां 1920-21 के दौर में डेवलप हो रही हैं। ये हिंदुस्तान के इतिहास का वो दौर है कि जब कई तरह के लोग कई तरह का पराक्रम दिखा रहे हैं। ये वही दौर है जब असहयोग आंदोलन शुरू हो रहा था। कई सारे लोग अपनी बैरिस्ट्री छोड़ दिए, कोई सर की उपाधि छोड़ दिया, कोई कैसर हिंद की उपाधि छोड़ दिया, कोई अपने अपने तमाम सर्विसेज को छोड़ दिया, किसी ने पूरी जीवन पद्धति बदल दी। जो एंग्लिकन जीवन में रंगा हुआ था वो फिर आकर हिंदुस्तान के सामान्य लोगों की तरह जीवन जीने लगता है। आश्रमों में लोगों ने रहना शुरू कर दिया। वो हिंदुस्तान के इतिहास का एक उर्वर दौर था। तो फिर सुभाष चंद्र बोस ने जब वो नौकरी न करने का निर्णय लिया तो फिर उनका दूसरा निर्णय ये हुआ कि वो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल हो। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में उनकी भागीदारी 1921 में, 1921 से लेकर 1927-28 के बीच में आप देखेंगे कि जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ रहे हैं। सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय राजनीति में आते हैं एक बड़े टॉल पर्सनालिटी के रास्ते से, और वो जो हिंदुस्तान के एक बड़े महान व्यक्तित्व थे उनका नाम है सी आर दास। सी आर दास के रास्ते वो हिंदुस्तान आते और हिंदुस्तान की राष्ट्रीय राजनीति में जुड़ते और इसी रास्ते वो कांग्रेस में शामिल होते हैं और फिर असहयोग आंदोलन में भागीदारी करते हैं। उनकी पहली मुलाकात जवाहरलाल नेहरू से 1921 में सी आर दास के घर पर हुई थी। और चूंकि कांग्रेस के युवा ब्रिगेड में नेहरू लीडरशिप पोजीशन में थे तो सुभाष चंद्र बोस उन्हीं के साथ कांग्रेस में सक्रिय हुए। 1927-28 तक आते आते ये दोनों कांग्रेस के दो प्रोमिनेंट युवा चेहरे हो चुके। 27 ही मैं बार बार इसीलिए आपके सामने में रख रहा हूं क्योंकि यह वो वर्ष है जबकि साइमन कमीशन के हिंदुस्तान आने की घोषणा हो चुकी थी और अब यह चर्चा चलने लगी थी कि 1919 के अधिनियम के बाद आगे के सुधार का क्या कार्यक्रम हो। तो जब सरकार सुधार के कार्यक्रमों पर विचार कर रही है तो भारतीय राष्ट्रीय राजनीति के लोग और अन्य तबका के लोग अपनी मांगों के ऊपर विचार करने लगे।
इसी समय सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू और मोहम्मद अंसारी, इन तीनों ने मिलकर एक योजना बनाया कि कांग्रेस अपनी मांग के रूप में अब पूर्ण स्वराज को रखेगी। असहयोग आंदोलन के दौरान कांग्रेस की मांग स्वराज की थी। Swaraj is equal to dominion status. इसके अंदर अंग्रेज भारत में शासन करेंगे लेकिन तीन विभाग तक ही सीमित रहेंगे, defence, external affairs and transportation and communication. बाकी सारा का सारा अधिकार भारतीयों के हाथ में आ जाएगा। लेकिन इन तीन लोगों ने यह तय किया कि कांग्रेस की मांग अब पूर्ण स्वराज की होनी चाहिए। इसके बाद फिर अगले चरण की ओर चलकर देखो तो आपको यह बात समझ में आई कि 1925 से लेकर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी के बीच कांग्रेस के अंदर जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस का जो दर्जा था लगातार बढ़ता गया। उसका एक बड़ा कारण यह था कि इस दौरान कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना हुई और कम्युनिस्ट पार्टी ने एक रणनीति के तहत कांग्रेस की सदस्यता भी ले लिया। कांग्रेस में उस समय अलाउड था कि आप किसी और पार्टी के सदस्य रहते हुए भी कांग्रेस का सदस्य हो सकते हैं, तो कांग्रेस की सदस्यता भी ले लिया। और उन लोगों ने कोशिश किया कि कांग्रेस में हम ऐसे नेताओं को आगे बढ़ाएं जिन नेताओं में दो खासियत हो, एक यह कि वो राष्ट्रीय आंदोलन को तेज करना चाहते हो और दूसरी खासियत कि वो समाजवादी विचारधारा के हो। और नेहरू और सुभाष चंद्र बोस उस दौर में दो सबसे प्रोमिनेंट चेहरे थे जो इस आइडिया को सूट करते थे। तो उन्नीस सौ उनतीस तक तो ये दोनों आगे बढ़े, लेकिन 1930 से लेकर 1935 तक चलकर देखो तो आपको ये लगेगा कि चाहे जवाहरलाल हो और चाहे सुभाष चंद्र बोस, ये कांग्रेस के अंदर थोड़े से हाशिए पे चले जाते। उस दौर में आप देखोगे कि कांग्रेस के अध्यक्ष ज्यादातर वो लोग हुए जिनकी आर्थिक विचारधारा पूंजीवाद की थी। इसके बाद तो स्थिति यहां तक पहुंच गई कि जवाहरलाल नेहरू ने एक पैम्पलेट लिखा जिसका नाम था पार्टिंग ऑफ द वेज, यानी हमारे रास्ते अलग हो रहे हैं, किससे? तो गांधी से, और हमारा रास्ता जा किधर क्यों रहा है? तो समाजवाद की ओर। लेकिन 1936 तक आते आते भारत के कम्युनिस्ट ने अंतर्राष्ट्रीय कम्युनिस्ट सम्मेलन, जिसको हम कम्युनिस्ट इंटरनेशनल बोलते हैं, उसके माध्यम से यह तय किया कि एक बार फिर से कम्युनिस्ट पार्टी को कांग्रेस ज्वाइन कर लेना चाहिए। और जैसे ही कम्युनिस्ट पार्टी के लोग कांग्रेस ज्वाइन करते हैं, वैसे ही क्या स्थिति होती है कि फिर से कम्युनिस्ट के प्रभाव के कारण कांग्रेस के अंदर वामपंथी लोग माने लेफ्टिस्ट लोग माने सोशलिस्ट लोगों का प्रभाव बढ़ जाता है। और 36 और 37 में जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष होते हैं और फिर 38 में सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता के दौरान आपको यह बात समझना है कि जब उनचालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने यह क्लेम किया कि वो कांग्रेस के प्रेसिडेंट होना चाहते हैं एक और टर्म के लिए, तो वहां पर मतभेद हो जाता है। उस मतभेद के आगे यह स्थिति बनती है कि सुभाष चंद्र बोस को अपने अध्यक्ष का पद जीत लेने के बाद भी, वो चुनाव जीते थे और अध्यक्ष का पद त्यागना पड़ा, उन्होंने रिजाइन कर दिया। अध्यक्ष के पद से रिजाइन करने के बाद कुछ ऐसी घटनाएं घटती है कि उनको कांग्रेस के तमाम अधिकारों से, कांग्रेस के तमाम पदों से हटा दिया जाता है। यह सब बीतते बीतते उन्नीस सौ उनचालीस का साल बीत जाता है। सुभाष बाबू की थोड़ी तबीयत भी खराब होने लगती है और सुभाष बाबू के ऊपर सरकार की निगरानी भी बढ़ने लगती है। और इसी बीच में एक बहुत बड़ी घटना हो जाती है और वह है द्वितीय विश्व युद्ध। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इंग्लैंड लड़ाई कर रहा है जर्मनी, इटली और जापान के विरुद्ध। सुभाष बाबू ने यह निर्णय लिया कि हमें अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का लाभ उठाकर हिंदुस्तान की लड़ाई को आगे बढ़ाना चाहिए। सुभाष बाबू का ये जो लाइन ऑफ थॉट है वो हिंदुस्तान के रेवोल्यूशनरी लीडर्स के लाइन पर बेस्ड है। इंडियन नेशनल मूवमेंट की दो धाराएं होती थी, एक एवोल्यूशनरी जिसे कांग्रेस लीड करती थी, एक रेवोल्यूशनरी। रेवोल्यूशनरी जब हिंदुस्तान को आजाद कराने की योजना बनाते थे तो हमेशा ये चाहते थे कि वो अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों का इस्तेमाल करें और इसके तहत वो इंग्लैंड के दुश्मन देशों का इस्तेमाल करना चाहते थे। और इंग्लैंड के दुश्मन देशों का इस्तेमाल करने के क्रम में सुभाष चंद्र बोस किधर पहुंचे? तो सुभाष चंद्र बोस ने सबसे पहले यह प्लान किया कि वो जाएंगे यूएसएसआर, क्योंकि इंग्लैंड कैपिटलिस्ट कंट्री है और यूएसएसआर एक सोशलिस्ट कंट्री है। लेकिन उनकी इस योजना में उन्हें कामयाबी नहीं मिली क्योंकि यूएसएसआर तब तलक इंग्लैंड के पक्ष में वर्ल्ड वॉर टू ज्वाइन कर लिया। और फिर वो आगे बढ़ते हुए जाते हैं जर्मनी। जर्मनी में उनकी मुलाकात हिटलर से होती है। जर्मनी में उन्हें यह उम्मीद मिली कि आप यहां पर एक राष्ट्रीय सेना बनाओ और उस राष्ट्रीय सेना के सहयोग से देश की आजादी की लड़ाई में आगे बढ़ो, हम आपकी सहायता करेंगे। सुभाष चंद्र बोस ने जर्मनी में ही इंडियन लीजन का गठन किया, जो भारतीय युद्धबंदियों का जो भारतीय युद्धबंदियों का एक ग्रुप था। इंडियन लीजन की संख्या बहुत थोड़ी थी, हजार के आसपास। उन हजार के आसपास के सैनिकों के सहयोग से आप दुनिया के सबसे ताकतवर साम्राज्य ब्रिटिश साम्राज्य से तो लड़ नहीं सकते थे। उम्मीद यह थी कि हिटलर सहयोग करे, लेकिन हिटलर से सिर्फ और सिर्फ आश्वासन या उसकी सरकार से सिर्फ और सिर्फ आश्वासन मिला। जब सुभाष चंद्र बोस की हिटलर से प्रत्यक्ष मुलाकात होती है तो सुभाष चंद्र बोस ने अपनी ओर से आशंका जाहिर किया कि मुझे लगता नहीं है कि आप इंडिया के मामले में बहुत इंटरेस्टेड हैं। और फिर सुभाष चंद्र बोस के सामने हिटलर ने कह भी दिया कि हाँ, अभी हमारी स्थितियां नहीं बन रही है कि हम आपको डायरेक्ट सैनिक और आर्थिक सहयोग दे सकें, क्योंकि इंडियन ओशियन के आसपास हिटलर की डायरेक्ट लड़ाई कहीं ब्रिटिश से नहीं थी और वो यूरोप और अटलांटिक के इलाके में इतना ज्यादा ऑक्यूपाइड था कि वह अपनी सेना का और अपने धन का एक बड़ा हिस्सा हिंदुस्तान पे खर्च कर दे, इसे वो अफोर्ड नहीं कर सकता। तो फिर यहीं पर एक बात तय होती है कि सुभाष चंद्र बोस यह इच्छा जाहिर करते हैं कि हम साउथ ईस्ट एशिया की ओर जाना चाहते हैं, क्योंकि साउथ ईस्ट एशिया में तब तक एक नई राजनीति का रंगमंच तैयार करने का एक गंभीर प्रयास हो चुका। वो जो नई राजनीति का रंगमंच है वो इस पृष्ठभूमि में बना कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जापानियों ने अंग्रेजों के सिंगापुर के इलाके पे हमला किया, सिंगापुर की लड़ाई हुई, उस लड़ाई में अंतोगत्वा अंग्रेज हार गए, जापानी जीते, सत्तर हजार लोगों को युद्धबंदी बनाया गया। उन सत्तर हजार युद्धबंदियों में चालीस हजार भारतीय। उन चालीस हजार भारतीयों के साथ जापानियों ने बड़ा ही ब्रूटल बिहेवियर शुरू किया, सिर्फ भारतीयों के साथ में नहीं, सत्तर हजार लोगों के साथ। इसी पृष्ठभूमि में एक नया आइडिया इमर्ज करता है। उन भारतीय युद्धबंदियों में एक थे कैप्टन मोहन सिंह। मोहन सिंह ने जापानीज एस्टैब्लिशमेंट के साथ में मिलकर एक आइडिया फॉर्म किया कि, कि हम युद्धबंदी के रूप में अपने आप को खत्म कर लें, उससे ज्यादा अच्छा है कि हमें हिंदुस्तान की राष्ट्रीय सेना के रूप में कन्वर्ट कर लेना चाहिए। और यहीं से यह आइडिया आता है आजाद हिंद फौज का आइडिया। तो आजाद हिंद फौज के इस आइडिया की ओर कैप्टन मोहन सिंह के विचार को लेकर जापान की सरकार ने सहमति देते हुए यह कहा कि आप अपने तमाम राष्ट्रवादी लोगों को इकट्ठा करो, अपनी ओर से अपने लिए समर्थन का बेस गैदर करो। तो साउथ ईस्ट एशिया में बहुत सारे भारतीय राष्ट्रवादी लोग सक्रिय रहते थे, उन सबों को बुलाया गया और उनके सामने यह प्रस्ताव रखा गया कि आप अपनी ओर से एक अंतरिम सरकार बनाओ और उस अंतरिम सरकार की एक सेना बनाओ और उस सेना के सहयोग से आप ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ युद्ध छेड़ दो और हम आपके युद्ध में आपकी सहायता। लेकिन जब मीटिंग हुई तो यह तय हुआ कि रास बिहारी बोस उस अंतरिम सरकार का प्रधान बनेंगे। रास बिहारी बोस अपनी पृष्ठभूमि में हिंदुस्तान के एक बहुत ही पराक्रमी क्रांतिकारी लीडर हो चुके थे, लेकिन तब तलक एक समस्या हो गई थी कि जब रास बिहारी बोस ने लॉर्ड हार्डिंग के ऊपर बम फेंका था, उनकी खोजबीन शुरू हुई तो वह हिंदुस्तान से बाहर चले गए और जापान में जाके बस गए और जापान में उन्होंने नागरिकता ले ली। क्योंकि उनकी नागरिकता जापानी हो गई थी इसलिए उनका क्रेडेंशियल डाउटफुल हो गया। किनके बीच में? उन्हीं भारतीय राष्ट्रवादियों के बीच। और इस वजह से ये आजाद हिंद सरकार की जो समझ थी वह बीच में ही अधर में लटक गई। अब गौर करके देखो आप, सुभाष चंद्र बोस को इसी तरीके के एक आधार की जरूरत थी और इस आधार को सुभाष जैसे एक शीर्ष की जरूरत थी। तो शीर्ष को आधार मिल गया, आधार को शीर्ष मिल गया। वो कैसे? तो सुभाष चंद्र बोस ने हिटलर से बात किया कि आप बस इतनी सहायता कर दो कि हमको आप साउथ ईस्ट एशिया पहुंचा दो। तो फिर जर्मनी की सरकार ने एक सबमरीन का इंतजाम किया, सबमरीन से वो मेडागास्कर तक गए, फिर मेडागास्कर से वो जापानीज सबमरीन में सवार हुए, वहां से फिर वो सुमात्रा जाते हैं और फिर वो सिंगापुर पहुंचे। और उसके बाद फिर उन्होंने अक्टूबर 1943 में जाकर आजाद हिंद की सरकार और आजाद हिंद की सेना को फाइनल फॉर्मेट देकर उसे स्थापित कर देते। सुभाष चंद्र बोस दोनों के प्रधान होते और उनकी इस सरकार को कुछ देशों ने मान्यता भी दे दी है, जिन्हें हम धूड़ी राष्ट्र के नाम से जानते हैं, जैसे कि जापान, जापान के अन्य सहायक साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज, क्योंकि उस दौरान कई सारे देशों पे जापान की सरकार बन चुकी थी, माने जापान के सहायकों की सरकार बन चुकी थी, जापान ने ही उन सरकारों को स्वरूप दिया। तो ऐसे कई सारे देश हैं जिन्होंने कि इस सरकार को मान्यता दे दी, चाहे जर्मनी हो, इटली हो। तो कई सारे देशों की मान्यता प्राप्त एक अंतरिम सरकार बन गई जिसके मुखिया हुए सुभाष चंद्र बोस।
सुभाष चंद्र बोस जब अपने लोगों को संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने बड़े स्पष्ट शब्दों में यह कहा कि हम जिस युद्ध की ओर अब जा रहे हैं उस युद्ध से कौन लौट के आएगा ये नहीं मालूम, कौन जिंदा रहेगा उस सपने के साकार को देखने के लिए जो सपना हम सब ने देखा है, यानी कि हिंदुस्तान की आजादी, ये नहीं मालूम। हमें बस एक बात मालूम है कि हम भारत को आजाद करें। हम आजाद भारत को देखने के लिए जिंदा रहे न रहे, भारत आजाद हो। और फिर उन्होंने कहा कि स्वतंत्रता मांगने से नहीं मिलती, स्वतंत्रता लेना पड़ता। और तब अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि कोई भी बड़ा लक्ष्य इतिहास के किसी भी कालखंड में चर्चाओं से हासिल नहीं किया, विमर्शों के बदौलत प्राप्त नहीं किया गया। इसके लिए युद्ध की जरूरत, इसके लिए अपना रक्त बहाना पड़ता। और यहीं पर उन्होंने नारा दिया, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी। अब गौर करके देखो कि कहानी इसके आगे बढ़ती है, युद्ध की शुरुआत होती है। युद्ध की शुरुआत के बाद फिर जापान युद्ध में हार जाता है, वर्ल्ड वॉर टू की पूरी कहानी पलट जाती है। इसके बाद एक दुखद सी घटना आती है कि सुभाष चंद्र बोस का एक प्लेन क्रैश में देहांत हो गया, फर्स्ट डिग्री बॉडी बर्न था और उसी के आधार पर उनकी मृत्यु हो गई। जापान के एक मंदिर में उनकी अस्थियां रखी हुई हैं। मृत्यु को लेकर कई तरह के विवाद उठे कि मृत्यु हुई है या कि नहीं हुई है। अभी हम उन विषयों को लेकर आगे चर्चा करेंगे। मैंने कुल मिलाकर आपके सामने में सुभाष चंद्र बोस के जीवन की यात्रा रख दिया। जीवन की इस यात्रा के बाद हम कुछ मुद्दे उठा। सबसे पहला मुद्दा ये कि सुभाष चंद्र बोस और त्रिपुरी संकट, ये क्या है? त्रिपुरी संकट के बाद जिन मुद्दे की ओर हम लोग आगे बढ़ेंगे वो ये है कि जवाहरलाल नेहरू के साथ में उनका क्या संबंध था, महात्मा गांधी के साथ उनका क्या संबंध था। फिर अगला मुद्दा है कि क्या सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु हुई थी। और फिर एक खास मुद्दा ये कि यदि सुभाष चंद्र बोस जिंदा रहते तो क्या वो भारत के प्रधानमंत्री होते?
तो ये वो मुद्दे हैं जिनके ऊपर हम अभी चर्चा करेंगे। सबसे पहला त्रिपुरी संकट। त्रिपुरी संकट क्या है? तो ये कि हरिपुरा कांग्रेस हुआ था 1938 में, जिसमें सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे और उसमें वो अनअपोज्ड अध्यक्ष बने थे। और फिर उन्होंने यह सोचा कि हम उन्नीस सौ उनचालीस में भी कांग्रेस का अध्यक्ष हो जाए। कांग्रेस का अध्यक्ष बनने की वो क्यों सोच रहे हैं और कांग्रेस का अध्यक्ष वो न बने ऐसा गांधी चाहते थे, तो क्यों चाह रहे हैं? कम से कम इसका तो इस बात से कोई मतलब नहीं है कि कांग्रेस का अध्यक्ष बन जाएंगे तो कुछ बहुत बड़ा पद मिल जाएगा, बहुत ज्यादा कुछ लाभ मिल जाएगा। ऐसी बातें तो उस समय के इन नेताओं में थी ही नहीं। न तो गांधी में थी कि वो सारी सुविधाएं उसको मिल जाएगी, न तो सुभाष में थी कि सुविधाएं हमको मिल जाएगी। सुभाष चंद्र बोस ये चाह रहे थे कि राष्ट्रीय आंदोलन को हम तेज गति दें और उस राष्ट्रीय आंदोलन के अंतर्गत और भी कई सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक कार्यक्रम हैं जिसे हम लागू करना चाहते हैं। ये तब हो पाएगा जब हम कांग्रेस का अध्यक्ष। महात्मा गांधी ये सोचते थे कि अभी राष्ट्रीय आंदोलन को आक्रामक स्वरूप देने का सही समय नहीं आया है, अभी कांग्रेस इसके लिए तैयार नहीं है, और यदि अभी के समय में हम अति आक्रामक व्यवहार करने की ओर मुड़ गए तो यह आंदोलन कामयाब भी नहीं होगा, आंदोलनकारियों की ऊर्जा घटेगी, उनका मनोबल गिरेगा और देश की राष्ट्रीय राजनीति की स्थिति हास्यास्पद होगी। मूल जो डिफरेंस है दोनों में वो ये है। दूसरा पॉइंट यह है कि गांधी हमेशा यह कहते रहे हैं कि राष्ट्रीय आंदोलन सत्याग्रह के माध्यम से चले। सत्याग्रह का रास्ता अहिंसा पर आधारित। अहिंसा गांधी की दृष्टि में एक जीवन पद्धति, और यदि सुभाष चंद्र बोस की दृष्टि में पूछो तो एक रणनीति है। जवाहरलाल की दृष्टि में भी पूछो तो यह एक रणनीति है। तो आपके दिमाग में यह स्पष्ट हो गया कि गांधी और सुभाष जी के बीच में क्या डिफरेंस है।
अब देखोगे कि जवाहरलाल से पूछो कि यह रणनीति कैसी है, तो कहते हैं कि यह रणनीति काम कर रही है, अच्छी रणनीति है, हम इस रास्ते पर चलें, यही हमारे लिए ठीक है। और सुभाष चंद्र बोस से पूछो तो, तो कहते हैं कि नहीं, यह रणनीति काम नहीं कर रही है, हमें अपनी राजनीति की जो कार्य प्रणाली है उसके ऊपर पुनर्विचार करना चाहिए। तो आपको यह बात समझ में आए कि सुभाष बाबू और गांधी जी के बीच में फंडामेंटल डिफरेंस होते जाते। इस क्रम में जब सुभाष बाबू ने तय किया कि वो कांग्रेस का दूसरा अध्यक्ष बनना चाहते हैं या कांग्रेस के अंदर अध्यक्ष का दूसरा टर्म लेना चाहते हैं, और गांधी जी ने उनका विरोध किया, तो इस क्रम में थोड़ी सी कहानी समझिए। छत्तीस में जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष रह चुके थे, सैंतीस में जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष रह चुके थे, और अड़तीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता का प्रस्ताव गांधी ने ही रखा था। और सुभाष चंद्र बोस जब अध्यक्ष के पद पे आसीन हुए हैं तो अनअपोज्ड हुए हैं। इसका मतलब है कि सुभाष बाबू को लेकर कांग्रेस में कोई विरोध नहीं। लेकिन जब सुभाष बाबू और गांधी के बीच में भविष्य की योजनाओं को लेकर मतभेद होने लगता है, तो इस मतभेद के मद्देनजर गांधी ने यह स्टैंड ले लिया कि अब सुभाष बाबू को दूसरा टर्म बतौर प्रेसिडेंट नहीं मिलना चाहिए और उनके लिए और भी बहुत सारे कार्य हैं, वो काम करें। गांधी जी चाहते थे कि मौलाना आजाद बने कांग्रेस के अध्यक्ष। उन्हें लगता था कि वो ऐसा दौर है जबकि हिंदुस्तान में सांप्रदायिक मुद्दा काफी गंभीर होता जा रहा है और मुस्लिम लीग की राजनीति ज्यादा आक्रामक होती जा रही है, तो उस आक्रामक होती हुई मुस्लिम लीग की राजनीति के रास्ते मुसलमान न चले जाएं, उसे रोकना है तो कांग्रेस को अपनी ओर से एक मुस्लिम चेहरा पेश करना चाहिए। क्योंकि उस समय दिक्कत इस बात को लेकर हो गई थी कि लीग लगातार यह आरोप लगाती जा रही थी कि कांग्रेस तो हिंदुओं की संस्था है और मुसलमानों के बीच में कांग्रेस का जनाधार भी थोड़ा कमजोर ही था। उस जनाधार को बढ़ाने के लिए और लीग की शक्ति को आगे न बढ़ने देने के लिए गांधी के दिमाग में यह आइडिया था कि मौलाना आजाद एक बेहतर व्यक्ति होंगे कांग्रेस के अध्यक्ष के लिए। लेकिन मौलाना आजाद ने सुभाष चंद्र बोस का नाम आने के बाद अपना नाम ही विड्रॉ कर लिया।
मौलाना आजाद ने शुरुआती दिनों में गांधी को इस बात की सहमति दे दिया था। सहमति दे दिया था का मतलब यह है कि जब कांग्रेस की वर्किंग कमेटी में मौलाना आजाद के नाम पे चर्चा हुई, मौलाना आजाद वहां मौजूद थे और उन्होंने इस बात को कोई खारिज नहीं किया, विरोध नहीं किया, तो मान लीजिए कि वो सहमति दे दी। लेकिन जब सुभाष चंद्र बोस ने अपने नाम की घोषणा कर दिया तो फिर मौलाना आजाद ने अपना नाम विड्रॉ कर लिया। फिर गांधी ने जवाहरलाल नेहरू के नाम पर विचार किया कि आप चाहो तो कांग्रेस के प्रेसिडेंट हो जाओ। जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि नहीं, मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट अब नहीं होना चाहता हूं क्योंकि मैं पीछे रह चुका हूं और ऊपर से मैं प्लानिंग कमेटी का चेयरमैन हूं। जब सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष थे तो उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को प्लानिंग कमेटी का चेयरमैन बनाया था, जिसके तहत उन्हें यह सुझाव देना था कि आजादी के बाद हमारी सरकार जब बनेगी तो हम किस तरीके से योजनागत मॉडल पे आगे विकास का कार्य करेंगे। और उसी के तहत देखो आगे चलकर इंडिया में आजाद सरकार जब जवाहरलाल नेहरू के शासनकाल में बनती है तो उन्होंने योजनागत विकास का एक मॉडल चुना। जो योजनागत विकास का मॉडल है उसमें नेहरू एंड सुभाष दोनों एक मत के थे। है, अब उसके बाद की कहानी किस तरह से आगे बढ़ती है कि जब सुभाष बाबू ने अपने नाम की घोषणा कर दिया तो उनके अगेंस्ट एक काउंटर स्टेटमेंट आ गया कि हम सुभाष बाबू को बतौर प्रेसिडेंट नहीं देखना चाहते। और काउंटर स्टेटमेंट कौन लेकर आए? एक व्यक्ति का नाम और इसमें इंपॉर्टेंट है, उनकी चर्चा प्रायः कम होती है, और वह है सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल काउंटर स्टेटमेंट लेकर आए और जिस काउंटर स्टेटमेंट में यह बात कही जा रही है कि वो सुभाष बाबू को अगले प्रेसिडेंट के रूप में नहीं देखना चाहते हैं, उस पर उन्होंने कई सारे वरिष्ठ कांग्रेस के नेताओं का हस्ताक्षर, और वह हस्ताक्षर लेने के क्रम में जवाहरलाल नेहरू के पास पहुंचे। जवाहरलाल नेहरू को उन्होंने ये कहा कि ये आइडिया गांधी जी का, लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने उस काउंटर स्टेटमेंट पे साइन करने से मना कर दिया। कहा जाता है कि इस बात को लेकर जवाहरलाल नेहरू से गांधी जी भी दुखी हुए थे। अब जवाहरलाल नेहरू को देखो तो आपको यहां पर एक बड़ी पेचीदगी की स्थिति उनकी नजर आएगी। पेचीदगी की स्थिति क्या है?
तो पेचीदगी की स्थिति है कि जवाहरलाल नेहरू नंबर एक ये कहते हैं कि यदि सुभाष अपना नाम नहीं आगे बढ़ाते तो ये अच्छा होता। नंबर दो, यदि सुभाष कहते हैं कि हम कांग्रेस का अध्यक्ष दोबारा होना चाहते हैं तो फिर कोई काउंटर स्टेटमेंट नहीं आता तो ये अच्छा होता। तीसरी बात यह है कि इलेक्शन अब एकमात्र विकल्प है और यदि इलेक्शन होता है तो इसमें कोई बुराई नहीं है। जवाहरलाल नेहरू का जो अगला स्टैंड है वो इससे कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण है। वो ये कि जब चुनाव की घोषणा हो गई तो सुभाष चंद्र बोस ने अपनी ओर से लोगों के सामने जो नया विचार, नया कार्यक्रम आदि रखने की बात किया, उस नए विचार और नए कार्यक्रम के तहत इंपॉर्टेंट बात यह थी कि सुभाष बाबू ये कह रहे थे कि नंबर एक तो हम राष्ट्रीय आंदोलन को तेज करेंगे, नंबर दो हम समाजवादीकरण करेंगे, नंबर तीन वो कांग्रेस के ऊपर ये आरोप लगा रहे थे कि कांग्रेस 1935 के अधिनियम के संघवादी प्रावधानों को एक्सेप्ट करना चाहती है। कांग्रेस का मतलब कांग्रेस का वरिष्ठ लीडरशिप, माने वो लीडरशिप जो गांधी में यकीन करता था, यानी कि वो लीडरशिप जिसमें सरदार पटेल भी थे, गोविंद बल्लभ पंत भी थे, राजेंद्र प्रसाद भी थे, सी राजगोपालाचारी भी थे, ये सब बड़े बड़े लीडर्स थे जो लगभग 20 वर्षों से कांग्रेस की वर्किंग कमेटी का मेंबर होते आए थे। और फिर सुभाष चंद्र बोस ने क्या कहा, उन्होंने उस समय के कांग्रेस के अंदर दो तरीके के खेमा होने की मौजूदगी की बात किया। कहते हैं कि एक खेमा दक्षिणपंथी है और एक खेमा वामपंथी, right winger and left winger, और वो खुद को लेफ्ट विंग का मानते थे। और उन्होंने ये कहा कि लेफ्ट विंग के लोगों को मोबिलाइज्ड हो जाना चाहिए और राइट विंग के लोगों को कांग्रेस के नेतृत्व से दूर रखना चाहिए। यानी कि एक तरीके से देखो तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के दौरान कांग्रेस के अंदर शीत युद्ध की स्थिति आ गई और यहां पर जवाहरलाल नेहरू सुभाष चंद्र बोस को लेकर क्रिटिकल हो गए। जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि आप जिन लोगों को राइट विंगर कह रहे हैं उन लोगों के लिए ऐसे शब्द का प्रयोग एकदम वाजिब नहीं। उन्होंने सुभाष बाबू के शब्दों के ऊपर क्रिटिकल कमेंट किया।
क्या क्रिटिकल कमेंट किया? तो ये कि आपने right wing and left wing शब्द का इस्तेमाल बहुत स्वेच्छाचारी तरीके से किया। यदि आपको वास्तव में चुनाव लड़ना है तो बेहतर होता ये कि आप अपनी ओर से अपने कार्यक्रम लेकर आते। लेफ्टिस्ट एंड राइटिस्ट बहुत वेग टर्मिनोलॉजी है। राइटिस्ट शब्द उस समय यूज किया जा रहा है हिटलर के लिए, राइटिस्ट शब्द उस समय यूज किया जा रहा है मुसोलिनी के लिए, राइटिस्ट शब्द उस समय यूज किया जा रहा है हिरोहितो के लिए, तोजो के लिए, उन लोगों के लिए जो कि एक धर्म को श्रेष्ठ बताते हुए दूसरे धर्म के खिलाफ हमला करते हैं, एक जाति और नस्ल को श्रेष्ठ बताते हुए दूसरे नस्ल के खिलाफ हमला करते हैं। उन लोगों के लिए जो ट्रेडिशनलिस्ट है, जो प्रगतिशीलता के विरुद्ध है, उन लोगों के लिए जो पुरुषवादी हैं, महिला आजादी के विरुद्ध हैं, उन लोगों के लिए जो पूंजीवादी व्यवस्था के समर्थक हैं और गरीब विरोधी हैं। अब ऐसे शब्दों का इस्तेमाल आप गांधी के लिए, पटेल के लिए, सी राजगोपालाचारी के लिए, राजेंद्र प्रसाद के लिए या और भी ऐसे जो तमाम बड़े-बड़े नेता हैं उनके लिए कर रहे हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। यहां से देखोगे कि सुभाष बाबू और जवाहरलाल नेहरू के बीच में दूरी बढ़ने लगी। इसके बाद का अगला मामला क्या आता है? इसके बाद का अगला मामला ये आता है कि सुभाष चंद्र बोस जो है वो चुनाव जीत जाते हैं। चुनाव जब हुआ तो लगभग 3000 के आसपास डेलीगेट्स थे कांग्रेस में। 3000 के आसपास के जो डेलीगेट्स थे उनके अंतर्गत आपको ये बात समझ में आए कि 1377 सीट या वोट मिलता है पट्टाभी सीतारमैया को और 1580 वोट मिलता है सुभाष चंद्र बोस को। 1377 और 1580 इतने वोटों का डिफरेंस है। और सवाल ये उठता है कि पट्टाभी सीतारमैया कौन थे, उनके समर्थक कौन थे और पट्टाभी सीतारमैया हार क्यों गए? पट्टाभी सीतारमैया कांग्रेस के गांधी खेमा के कैंडिडेट थे। जब मौलाना आजाद और जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष के पद के लिए तैयार नहीं हुए तब पट्टाभी सीतारमैया का नाम आया। पट्टाभी सीतारमैया कांग्रेस के अध्यक्ष के लिए जब लड़े तो गांधी के जितने समर्थक थे उन्होंने इनका सपोर्ट किया। और सुभाष चंद्र बोस के पक्ष में कौन खड़े थे? तो सुभाष चंद्र बोस के पक्ष में जो लोग खड़े थे उनमें से सुभाष चंद्र बोस के पक्ष में जो लोग खड़े थे वो समाजवादी विचारधारा के नेता थे। कांग्रेस के अंदर एक घटक ऐसा भी था जिन्होंने कांग्रेस की सदस्यता रखते हुए कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी बना लिया था। दूसरे जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के लोग थे। तीसरे बंगाल के राष्ट्रवादियों में सुभाष बाबू की अपनी एक पकड़ थी। सुभाष बाबू का कुछ जनाधार मद्रास में भी था, थोड़ा उत्तर प्रदेश में भी, थोड़ा पंजाब में भी। तो सुभाष बाबू के पक्ष में 1580 वोट आए। जब पट्टाभी सीतारमैया की हार हुई तो गांधी ने इस हार के बाद यह कहा कि पट्टाभी की हार मेरी हार। यहां से दोनों के बीच की दूरी बढ़ने लगी। ये कांग्रेस के अध्यक्ष के पद के लिए दो व्यक्ति के खड़े होने और एक व्यक्ति के जीत जाने मात्र का मुद्दा नहीं रहा। मुद्दा किस तरीके से आगे बढ़ जाता है? तो मुद्दा इस तरीके से आगे बढ़ जाता है कि इसे इस तौर पर देखा जाने लगा कि कांग्रेस के अंदर सुभाष चंद्र बोस अब रियल लीडर हो गए हैं और एज अ लीडर गांधी का एक्सेप्टेंस घट चुका। और इस नाते कांग्रेस की संघर्ष की योजना अब सुभाष चंद्र बोस तय करेंगे, गांधी नहीं तय करेंगे। और गांधी अब चाहे तो सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा तय किए गए संघर्ष की योजना में भूमिका निभाएं। यहां तक कि यह बात संभव है कि आंदोलन का नेतृत्व गांधी करें, चेहरा गांधी बने, लेकिन आंदोलन का कार्यक्रम सुभाष चंद्र बोस बनाएंगे, उसकी कार्यप्रणाली सुभाष चंद्र बोस तय करेंगे। अब गौर करके देखो, ये एक इम्पॉसिबल फेनोमेना है। इम्पॉसिबल फेनोमेना कैसे है? तो इस तरीके से है कि सुभाष चंद्र बोस कार्यक्रम बनाएंगे और कार्यप्रणाली तय करेंगे और गांधी उसका चेहरा बनेंगे, ये बात कभी गांधी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि गांधी सिर्फ और सिर्फ एक चेहरा नहीं है, उस चेहरे के अतिरिक्त गांधी में एक आइडिया है, गांधी में एक प्रोग्राम है। तो गांधी दूसरे के आइडिया और दूसरे के प्रोग्राम जिससे कि सहमत नहीं है, उस कार्यक्रम का नेतृत्व नहीं कर सकते। यहां स्थिति यह है कि तनाव होना ही था। मिड में यदि कोई होता तो मिडवे निकल सकता है, लेकिन मिडवे निकलने का रास्ता ही नहीं नजर आ रहा है उस समय।
उसका कारण यह है कि गांधी अपने पोजीशन को लेकर, पोजीशन का मतलब अपने पद नहीं, अपना दर्जा नहीं, अपने स्टैंड, गांधी अपने स्टैंड को लेकर फर्म है, वो किसी शर्त पर अहिंसा नहीं त्याग सकते। और सुभाष चंद्र बोस भी अपने जगह पर बहुत अधिक स्पष्ट हैं कि अहिंसा अब सही कार्यक्रम नहीं है। तो दोनों के बीच में मेल मिलाप के लिए गुंजाइश ही बहुत कम है। और तब यह तय हो जाता है कि भाई कांग्रेस के अंदर जो गांधी के पक्षधर लोग हैं उन्होंने यह डिसाइड किया कि हम वर्किंग कमेटी से इस्तीफा दे दें। वर्किंग कमेटी का मतलब होता है कांग्रेस के जो वरिष्ठ लोग होते थे वो लोग मिलकर कांग्रेस की तमाम योजनाओं के फ्रेमिंग में, उसके क्रियान्वयन में निर्णायक भूमिका निभाते थे under the leadership of the president. और कांग्रेस की वर्किंग कमेटी जब कोई प्रेसिडेंट बनाते थे तो उसमें प्राय गांधी जी से भी राय मशविरा लेते थे, इस आदमी को वर्किंग कमेटी में रखा जाए। जब सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं दूसरी बार, वर्किंग कमेटी के लोगों ने इस्तीफा दे दिया। आप उस दौर में सरदार वल्लभ भाई पटेल का लेटर पढ़िए जो उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को लिखा। वो कहते हैं कि सुभाष बाबू के नेतृत्व में वर्किंग कमेटी के सदस्य की हैसियत से काम करना मेरे लिए अब संभव ही नहीं। राजेंद्र बाबू भी इस आइडिया को कंसेंट देते हैं और सबने रिजाइन कर दिया। इस समय भी जब रेजिग्नेशन की बात आई तो जवाहरलाल नेहरू ने रिजाइन नहीं किया। जवाहरलाल नेहरू और शरद चंद्र बोस, यही दो मेंबर थे वर्किंग कमेटी के जिन्होंने रिजाइन नहीं किया। बाद में जाकर नेहरू ने रिजाइन कर दिया, लेकिन नेहरू ने एक साथ रिजाइन नहीं किया। उसका कारण यह है कि वो इस खेमा का सदस्य बनकर जवाहरलाल नेहरू सुभाष चंद्र बोस का विरोध नहीं करना चाहते। उन्होंने ये कहा कि मैं सुभाष चंद्र बोस की वर्किंग कमेटी में नहीं रहूँगा क्योंकि मुझे लगता है कि सुभाष चंद्र बोस जिस तरीके से राष्ट्रीय आंदोलन को लीड करना चाह रहे हैं वो तरीका ठीक नहीं, लेकिन मैं सुभाष चंद्र बोस के विरोध में एक खेमा बन गया, मैं उस खेमा का सदस्य भी नहीं बनना चाहता। जवाहरलाल नेहरू की स्थिति हो गई कि न इधर के रहे ना उधर के रहे हम। रुद्रांशु मुखर्जी लिखते हैं कि Jawaharlal Nehru was neither successful in pleasing Subhash Chandra Bose nor successful in pleasing Gandhi, because उनका एक अलग ही स्टैंड है। उसके आगे बढ़कर देखते हैं कि जब मार्च के दूसरे सप्ताह में कांग्रेस की सभा एक जगह इकट्ठा होती है आगे की योजनाओं पर बात करने के लिए सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में, तो वर्किंग कमेटी से इस्तीफा दे चुके जितने लीडर्स थे वो सब भी मौजूद होते हैं। सुभाष बाबू तो थे ही, उन्हीं में से एक गोविंद बल्लभ पंत ने एक प्रस्ताव रखा। प्रस्ताव क्या रखा? तीन बातें कही गई। नंबर एक, हम गांधी की योजनाओं में, गांधी की नीति में, उनकी कार्यप्रणाली में अपना विश्वास प्रकट करते हैं। नंबर दो, कार्यकारिणी समिति के वो लोग जिन्होंने इस्तीफा दिया वो लगभग 20 वर्षों से इस भूमिका में थे और उन्होंने बड़ी सराहनीय काम किया है, हम उनकी सराहना करते हैं। नंबर तीन, कि अगली कार्यकारिणी समिति का गठन जब हो तो मेरा प्रस्ताव है कि सुभाष चंद्र बोस गांधी की सहमति लेकर उनके मशविरे से अपनी कार्य समिति बनाए। जब ये तीन बातें प्रस्ताव के रूप में रखी जाती हैं तो रखी तो गई है ये बात गोविंद बल्लभ पंत की ओर से, एक व्यक्ति की ओर से, लेकिन प्रश्न ये उठता है कि इस विषय को लेकर कांग्रेस का क्या मत है। ये वाला प्रस्ताव भारी बहुमत से पास हो गया। जब ये वाला प्रस्ताव भारी बहुमत से पास हो गया तो यहां पर एक बड़ा मुद्दा खड़ा होता है कि उनतीस मई सॉरी उनतीस जनवरी के दिन जो वोटिंग हुई उसमें सुभाष चंद्र बोस जीत गए थे और फिर 11 मार्च के दिन जब ये प्रस्ताव रखा गया, सेम ईयर सेम ईयर मतलब मात्र लगभग 45-46 दिनों के अंतराल में, तो सेम ईयर में फिर इस दफा भारी बहुमत से गोविंद बल्लभ पंत का प्रस्ताव क्यों पास हो गया? तो उसका दो वजह है। नंबर एक तो वजह यह है कि चुनाव के पहले गांधी और सुभाष के बीच में इतनी दूरी बढ़ चुकी है, ये डेलीगेट्स ने समझा ही नहीं था कि सुभाष चंद्र बोस को अध्यक्ष के पद के लिए सपोर्ट करना गांधी का रिजेक्शन है, ये उन्होंने नहीं माना था। बहुत सारे लोगों ने इस इलेक्शन को पट्टाभी सीतारमैया वर्सेस सुभाष चंद्र बोस के रूप में देखा था।
और उन्होंने पट्टाभी के ऊपर सुभाष चंद्र बोस को वरीयता दिया था। दूसरी ओर यह कहानी थी कि सुभाष चंद्र बोस के समर्थन में कई ऐसे लोग थे जो सुभाष बाबू का समर्थन इसलिए करते थे क्योंकि सुभाष बाबू समाजवादी थे। अब देखेंगे कि 1930 से लेकर 35 तक कांग्रेस के अंदर नेहरू से लेकर सुभाष बाबू तक उपेक्षित रहे और 36, 37, 38 में सुभाष बाबू के पहले जवाहरलाल नेहरू दो बार अध्यक्ष रह चुके। क्यों? क्योंकि जब प्रेसिडेंट के चुनाव की घड़ी आएगी तो चुनाव की घड़ी में समाजवादी खेमा के लोग और कम्युनिस्ट विचार के लोग भी उनके साथ रहेंगे। अब उन्हीं समाजवादियों और कम्युनिस्टों का जो स्टैंड है वो बदल जाता है। क्या बदल जाता है? समाजवादी और कम्युनिस्ट आज की तिथि में अब सुभाष बाबू के पक्ष में खड़ा होकर कांग्रेस के डिवीजन को एक्सेप्ट नहीं करते। सुभाष बाबू के सामने ये स्थिति हो गई कि उन्होंने जब देखा कि कांग्रेस का बहुमत हमारे साथ है ही नहीं, तो ऐसे में हम प्रेसिडेंट रूप में क्या काम कर पाएंगे भला। उन्होंने कांग्रेस के अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने एक अल्टरनेटिव फ्रंट बनाने का भी प्रस्ताव रखा। उनका यह कहना है कि कांग्रेस के जो दक्षिणपंथी लोग हैं उनके स्थान पर कांग्रेस के वामपंथी लोगों को खड़ा हो जाना चाहिए और एक अल्टरनेटिव फ्रंट बना लेना चाहिए। लेकिन उनके इस प्रस्ताव को सपोर्ट नहीं मिलता। किनका? तो समाजवादियों का, और किनका? तो कम्युनिस्टों। आप समझ लीजिए कि समाजवादी और कम्युनिस्ट लोगों ने सुभाष बाबू को अध्यक्ष यदि बनाया था तो किस सोच के साथ बनाया था? समाजवादियों की सोच है कि समाजवादी विचारधारा के हैं सुभाष बाबू, तो इनको अध्यक्ष बना दो। उनका एक मेरठ थीसिस था जो उन्होंने 1935 में पास किया था। उसमें वो कहते हैं कि हम हमेशा कोशिश करेंगे कि हमारे मत का व्यक्ति कांग्रेस का प्रेसिडेंट बने, लेकिन कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनने के क्रम में यदि टकराव ज्यादा हो जाए और कांग्रेस की टूटने की घड़ी आ जाएगी तो हम अपना कदम विपत पीछे खींच लेंगे। और जब कांग्रेस में टूटन की घड़ी आई तो उन्होंने फिर सुभाष बाबू का साथ नहीं दिया। कम्युनिस्टों ने भी सुभाष बाबू का साथ नहीं दिया। वो क्यों नहीं दिए? कम्युनिस्ट के उस समय के महासचिव, जनरल सेक्रेटरी माने सर्वोच्च पदधारी पीसी जोशी थे। पीसी जोशी ने कहा कि आज की स्थिति में भारत में सबसे बड़ा वर्ग संघर्ष है राष्ट्रीय संघर्ष। कम्युनिस्टों में वर्ग संघर्ष ही सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, लेकिन उन्होंने कहा कि आज की स्थिति में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा वर्ग संघर्ष है राष्ट्रीय संघर्ष, और राष्ट्रीय संघर्ष के लिए सबसे बड़ा मंच है कांग्रेस। हम कांग्रेस के अंदर टूटन कभी एक्सेप्ट नहीं। तो सुभाष बाबू की क्या स्थिति हो गई, उन्होंने देखा कि अब कांग्रेस में हमारे साथ लोग खड़े नहीं हैं। वो कांग्रेस का सदस्य रहते हुए एक फ्रंट बनाए जिसका नाम है फॉरवर्ड ब्लॉक। उसके बाद फिर एक छोटी सी घटना ये हुई कि कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में राजेंद्र प्रसाद आ गए थे, तो कांग्रेस के नेतृत्व की ओर से एक निर्णय लिया गया। उस निर्णय के विरोध में सुभाष बाबू ने अखिल भारतीय स्तर पर प्रतिवाद दिवस मनाने की घोषणा कर दी, विरोध दिवस मनाने की घोषणा कर दी। तो जब कांग्रेस का एक नेता जो अध्यक्ष न रहते हुए भी बंगाल प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी का चेयरमैन था, वो कांग्रेस के सेंट्रल लीडरशिप की ओर से लिए गए एक फैसले के खिलाफ अखिल भारतीय स्तर पर प्रतिवाद दिवस घोषित कर दिया, तो कांग्रेस ने यह डिसीजन लिया कि सुभाष बाबू को हम कांग्रेस के बंगाल प्रोविंशियल कमेटी के अध्यक्ष के पद से हटा देते हैं और तीन वर्षों तक सुभाष बाबू को कांग्रेस के अंदर कोई महत्वपूर्ण पद नहीं दिया जाएगा। यह डिसिप्लिनरी एक्शन था। यहां तक आके पूरी कहानी खत्म हो जाती। तो ओवरऑल जो त्रिपुरी संकट है, उस त्रिपुरी संकट के अंतर्गत मैंने आपके सामने में जो जो बातें बताई उसमें सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा बस इतना ही है कि गांधी और सुभाष दोनों के अपने अपने विचार थे, दोनों अपने अपने विचारों के प्रति कमिटेड थे, दोनों कॉम्प्रोमाइज करने के लिए ज्यादा तैयार नहीं थे। यदि विचारों में यह कमिटमेंट ना होता, यदि अपने आइडियाज और अपने प्रोग्राम्स को लेकर कमिटमेंट ना होता, कुछ गिव एंड टेक का मामला मात्र होता, तब तो समझौते हो सकते थे। अब इसमें आप किसी एक को दोषी, किसी एक को निर्दोष, एक को कल्प्रिट, एक को विक्टिम, इस तरीके से देखें, ये देखना इतिहास अलाउ नहीं करता। मैंने आपके सामने में घटनाक्रम रख दिया, इस घटनाक्रम के बाद में निर्णय निकालना आपका काम। दूसरा मुद्दा जो चर्चा के लायक है वो ये कि सुभाष चंद्र बोस क्या भारत का प्रधानमंत्री होते यदि वो भारत की आजादी के समय जिंदा होते तो? तो इस सवाल का जवाब देना एक हाइपोथेटिकल प्रश्न के ऊपर अपना एनालिसिस करने के समान है। फिर भी मैं मोटे तौर पर बात को समझने और समझाने की कोशिश करता हूं।
हिंदुस्तान के राष्ट्रीय आंदोलन में गांधी से ज्यादा पॉपुलर लीडर कोई नहीं था। ध्यान ये रखिएगा कि सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में भी प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीते थे और प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीतने के बाद भी जब बात आती है कि कांग्रेस का आंदोलन यदि चलेगा तो नेतृत्व कौन करेगा, तो नेतृत्व के लिए उनकी दृष्टि में भी गांधी ही थे। ऐसा नहीं है कि गांधी से बड़ा नेतृत्व इनका हो गया था या गांधी से ज्यादा पॉपुलर ही हो गए थे, ये तो बिल्कुल सही बात नहीं। दूसरी बात यह है कि गांधी के बाद कोई दूसरा आदमी जो सबसे ज्यादा लोकप्रिय हुआ करते थे जनता के बीच में अखिल भारतीय स्तर पर, तो वो जवाहरलाल थे। और जवाहरलाल नेहरू के बाद यदि आप खोजेंगे तो आपको सुभाष बाबू भी मिल सकते हैं, आपको सरदार वल्लभ भाई पटेल भी मिल सकते हैं। ये सब टॉप लीडर्स थे। आप उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल वो सुभाष बाबू के अध्यक्ष के पद पर जीत लेने मात्र से ये मत निर्णय निकाल लीजिए कि उनकी पॉपुलैरिटी का ग्राफ इतना बड़ा था कि बाकी सब उनके सामने बौने हो गए थे। ऐसा नहीं है। आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट ही दोनों के बीच के डिफरेंसेस का कारण बने थे। और सुभाष बाबू के जीत जाने के पीछे का एक कारण बंगाल भी था, एक कारण सोशलिस्ट था, एक कारण कम्युनिस्ट भी था, और एक कारण यह भी था कि लोगों ने समझा कि पट्टाभी वर्सेस सुभाष बाबू के बीच की लड़ाई है, और इसीलिए 45 दिनों के अंदर ही पूरा का पूरा पासा पलट गया। अब आपको यह समझना होगा कि सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बन सकते थे, अच्छा भारत का प्रधानमंत्री बन सकते थे, कैसे बन सकते थे? कांग्रेस में तो थे नहीं। कांग्रेस में यदि नहीं थे सुभाष बाबू तो अध्यक्ष कैसे बनते, प्राइम मिनिस्टर कैसे बनते? यदि वो इंडियन नेशनल आर्मी के नेता के तौर पर, आजाद हिंद फौज के नेता के तौर पर अपनी योजना में कामयाब हो जाते तो, यदि वो अपनी योजना में कामयाब हो जाते तब तो देश की आजादी ही उन्हीं के रास्ते आती। जिस तरीके से उन्होंने अंतरिम सरकार बनाया और अंतरिम सरकार की एक सेना बनाया और सेना बनाकर भारत की आजादी के लिए युद्ध की शुरुआत किया, यदि वो अपनी योजना में कामयाब हो जाते तब तो वो निश्चित तौर पर देश के प्रधानमंत्री क्या देश के शासन के प्रधान हो जाते।
दूसरा मुद्दा यह है कि यदि वो उस रास्ते पर न बढ़े होते, यदि वो कांग्रेस में ही रहे होते, तब क्या वो देश का प्रधानमंत्री बन सकते थे? यदि वो कांग्रेस में ही रहे होते तो मेरा अंदाजा यह है कि जवाहरलाल नेहरू ही कांग्रेस के प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर तब भी बनते। और जवाहरलाल नेहरू के प्राइम मिनिस्टर रहते हुए उनको प्राइम मिनिस्टर के पोस्ट से हटाकर कांग्रेस उनको सुभाष बाबू को चुन लेती, मुझे कोई ऐसा ठोस रीजन इसका नहीं नजर आता। कांग्रेस के अंदर यदि सुभाष बाबू होते तो सुभाष बाबू की तुलना में जवाहरलाल नेहरू ज्यादा सीनियर और ज्यादा पॉपुलर लीडर हमेशा थे। एक और बात समझना होगा आपको कि कांग्रेस के अंदर के दोनों ही ये नेता सुभाष बाबू एंड जवाहरलाल नेहरू सोशलिस्ट थे, लेकिन जवाहरलाल नेहरू वो सोशलिस्ट थे जिनकी बहुत हद तक स्वीकृति उनके बीच में भी थी जो सोशलिस्ट नहीं थे, और सुभाष बाबू की स्वीकृति सोशलिस्ट खेमा से अलग खेमा के लोगों के बीच में नहीं के बराबर। आप गौर करके देखेंगे कि कांग्रेस के अंदर एक प्रभावशाली नेतृत्व तो सरदार पटेल का भी था। सरदार पटेल क्या सुभाष चंद्र बोस को कभी चुनेंगे अपने नेता के रूप में? किसी शर्त पर नहीं, क्योंकि एक आदमी जिन्होंने कि सबसे ज्यादा स्ट्रांग तरीके से मोर्चा खोला था नेताजी के खिलाफ, वो सरदार पटेल थे। दूसरा आदमी जिन्होंने उतने ही इक्वल मजबूती के साथ मोर्चा खोला था, वो सी राजगोपालाचारी थे। सी राजगोपालाचारी ही असल में गोविंद बल्लभ पंत के प्रस्ताव का ड्राफ्ट तैयार किए थे। सी राजगोपालाचारी ने उस ड्राफ्ट के प्रस्ताव पास होने के पहले अपने स्पीच में कहा था कि हमारे सामने दो नाव है, एक नाव का नाविक गांधी हैं जो एक सीजन्ड बोटमैन है, और दूसरे नाव के साथ में सुभाष चंद्र बोस आए हैं, उनके नाव में छेद है और वो कह रहे हैं कि उनके छेद वाले नाव पे आप बैठ जाओ, आप यदि उनके नाव पर बैठोगे नाव डूबेगा। आप समझ सकते हो कि क्या वो सी राजगोपालाचारी और उनके समर्थक सपोर्ट करेंगे नेताजी का? नहीं करेंगे। राजेंद्र प्रसाद इनके विरुद्ध थे, भारत के पहले राष्ट्रपति, कांग्रेस में एक बड़े नेता थे, क्या वो सपोर्ट करेंगे? नहीं करेंगे। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के सबसे बड़े नेताओं में से एक थे गोविंद बल्लभ पंत, क्या वो सपोर्ट करेंगे? कभी नहीं करेंगे।
एक बड़े नेता थे लाल बहादुर शास्त्री, क्या वो सपोर्ट करेंगे? नहीं करेंगे। तो कांग्रेस में कौन ऐसे हैं जो सपोर्ट करेंगे सुभाष बाबू का? तो कांग्रेस के अंदर रहते हुए सुभाष बाबू भारत का प्रधानमंत्री नहीं बन सकते। अब तीसरी बात आती है कि जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस के नेतृत्वकर्ता बने रहते और प्राइम मिनिस्टर होते और एक विपक्ष की पार्टी बनती, विपक्ष की पार्टी बनती और सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में वो विपक्षी पार्टी तैयार होती। ये हो सकता था क्या? अब होने को लिए तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये आसान तो नहीं था। कैसे आसान नहीं था? तो आसान इस तरीके से नहीं था कि कांग्रेस का संगठन उस समय ऐसा था कि जिसके अंदर समाजवादी विचार और पूंजीवादी विचार के तमाम लोग शामिल थे। ऐसे में यदि उन लोगों के बीच से एक बहुत बड़ा घटक टूट जाए और उसका नेतृत्व सुभाष बाबू कर लें तो संभव है, लेकिन उस अल्टरनेटिव फ्रंट के तैयार होने के ऊपर बहुत डाउट था। कई कारण से डाउट था। एक तो आप समझ सकते हैं कि बहुत सारे कांग्रेस के नेता ऐसे थे जो सुभाष बाबू से असहमत थे। एक दूसरी बात आप समझिए कि सुभाष बाबू का जो आइडियोलॉजी था, उस आइडियोलॉजी के अंतर्गत वो एक बात बराबर बोला करते थे कि हमें कम्युनिस्ट और फासिस्ट के बीच से एक मध्यम मार्ग निकालना चाहिए। कम्युनिस्ट और फासिस्ट के बीच से एक मध्यम मार्ग निकालना चाहिए। इस बात को लेकर कांग्रेस के कई सारे वरिष्ठ नेता इंक्लूडिंग गांधी एंड जवाहरलाल नेहरू Subhas Chandra Bose को लेकर आलोचनात्मक थे। उनका कहना था कि कम्युनिस्ट और फासिस्ट के बीच में कोई मध्यम मार्ग हो ही नहीं सकता। गांधी का रास्ता तो यह है कि कम्युनिस्ट भी डिक्टेटर है, फासिस्ट भी डिक्टेटर है। अब दोनों डिक्टेटर के बीच में मध्यम मार्ग क्या होगा भला? दोनों डिक्टेटर के बीच में एक मध्यम मार्ग निकालोगे तो डिक्टेटर ही पैदा होगा। हमें डिक्टेटर बिल्कुल नहीं चाहिए। सुभाष बाबू कभी लोकतंत्र की बात करते थे तो कभी फांसीवाद और कम्युनिस्ट के बीच में गठजोड़ की बात कर लेते थे या उनके बीच के मध्यम मार्ग की बात कर लेते थे। तो ऐसे में सुभाष बाबू के नेतृत्व को लेकर बहुत लोग आश्वस्त नहीं थे। तो ये बात आपको समझना पड़ेगा कि कांग्रेस के एक साल के प्रेसिडेंट के पोस्ट के लिए वोट कर देना और बात है और प्राइम मिनिस्टर के रूप में वोट कर देना और बात।
ये बात फिर भी जिंदा रह जाती है कि यदि कोई आदमी बहुत पॉपुलर हो जाएगा और पॉपुलर होकर वही एक आदमी होगा जो जवाहरलाल नेहरू की सरकार पलट देगा, तो हो सकता है कि हो सकता था, लेकिन एक डिफिकल्ट प्रोपोजिशन है। हाँ, ये बात आप कह सकते हैं कि जवाहरलाल नेहरू के मरने के बाद सुभाष चंद्र बोस यदि कांग्रेस के अंदर होते तो उनके सामने फिर कोई दूसरा नेता नहीं होता, क्योंकि तब तलक सरदार पटेल का भी देहांत हो चुका है, राजेंद्र प्रसाद का देहांत हो चुका है, और वैसे भी राजेंद्र प्रसाद तो प्रेसिडेंट हो चुके थे, तो बाद में वो पॉलिटिकली एक्टिव नहीं रह गए थे। उस समय तक मौलाना आजाद का देहांत हो चुका है, गोविंद बल्लभ पंत नहीं रहे हैं, सी राजगोपालाचारी भी अलग हो चुके थे। तो उसके बाद तो निश्चित तौर पर सुभाष चंद्र बोस के परसोना के सामने कोई टिक ही नहीं सकता। अब अगला मुद्दा यह है कि सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू के बीच में कैसे रिश्ते थे, यह मुद्दा बराबर उठता रहता है। मैं बहुत संक्षेप में आपके सामने में इससे संबंधित बात रखूंगा, क्योंकि कुछ बातें मैं पीछे भी कर चुका हूं। सबसे पहला पॉइंट ये कि सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू 1921 से लेकर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी तक साथ काम किए। इस काम के दौरान सुभाष बाबू उन्हें अपने बड़े भाई की तरह बताते हैं और ये बात सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जवाहरलाल नेहरू को लिखी गई चिट्ठियों से भी स्पष्ट है। उन चिट्ठियों में भी जिसमें कि सुभाष बाबू ने जवाहरलाल नेहरू की आलोचना की है, उसमें भी कहते हैं मैं आपको बड़ा भाई की तरह मानता हूं। और जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि आपकी ये साफगोई जिसके तहत आप अपनी बात कह देते हैं, मैं इसकी प्रशंसा करता हूं और आप यह विश्वास रखिए कि विचारों की भिन्नताओं के बावजूद मैं आपसे बहुत स्नेह रखता हूं, आपका बहुत सम्मान करता हूं। यह समझना जरूरी है कि यह उस युग की बात हो रही है जिस युग के नेता अपने निजी हितों से ऊपर उठकर अपने मुताबिक देश का राष्ट्रीय आंदोलन चलाने की कोशिश कर रहे थे और इस वजह से उनके बीच में कन्फ्लिक्ट्स थे और इन कन्फ्लिक्ट्स के कारण उन्होंने अलग-अलग रास्ता चुना था। वो महापुरुष थे, इस विषय पर तो रत्ती भर संदेह नहीं कर सकते कि एक भी आदमी ऐसा था कि जो देश के लिए कुछ भी कर गुजरने के नाम पर संकोच करे। देश के लिए कुछ भी कर गुजरने की बात आएगी ना तो सब में रेस लग जाएगा और कौन आगे चला जाएगा पता ही नहीं चलेगा। हर कोई चाहेगा कि हम आगे चले जाएं।
ये वो महापुरुष लोग। अतः इन महापुरुषों के बीच में जब भी कभी तुलना करिए तो व्यक्तित्व की तुलना मत करिए। तुलना करना है तो इतिहास के गंभीर विद्यार्थी की तरह उनके विचारों की तुलना करिए, उनके कार्यक्रमों की तुलना करिए। और आप उसके भी एक कदम आगे जाना चाहते हैं तो विचारों और कार्यक्रमों की संभावनाओं में तुलना करिए। समझ गए? अब मैं आपको बताऊं कि जवाहरलाल नेहरू और सुभाष बाबू के बीच के रिश्ते में और क्या बात है। तो सुभाष बाबू जवाहरलाल नेहरू के साथ मिलकर पहली दफा 1927 में कांग्रेस की ओर से पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पास करवाए। दोनों समाजवादी थे, दोनों फर्मली सेकुलर थे। सुभाष बाबू की बेटी अनीता पैफ कहती हैं कि यदि सुभाष बाबू देश के प्राइम मिनिस्टर होते तो भारत का पाकिस्तान से रिश्ता अच्छा होता। अब आप समझ सकते हैं कि उनके सेकुलर क्रेडेंशियल के बारे में क्या सोच है उनकी। गांधी जी उनके मरने के बाद भी कहते हैं कि उनकी एकता का जो नीति है ये सबसे आदरणीय है। उनका नारा था क्या? तो यूनिटी, यूनिटी पे सबसे ज्यादा यकीन था उनका। तो आप गौर करके देखो कि सुभाष चंद्र बोस सेकुलर थे, सुभाष चंद्र बोस सोशलिस्ट थे, सुभाष चंद्र बोस वो नेता थे जिन्होंने कि महिलाओं का ब्रिगेड तैयार किया पहली बार। सुभाष चंद्र बोस वो नेता थे जो अपने सबसे परम विरोधी गांधी, परम विरोधी का मतलब आइडियोलॉजिकल विरोधी, अन्यथा पर्सनल जीवन में गांधी कहते हैं कि सुभाष चंद्र बोस मेरे बेटे जैसे हैं। परम विरोधी गांधी के लिए अपनी ओर से आजाद हिंद रेडियो से संबोधित करते हुए कहा राष्ट्रपिता। गांधी को राष्ट्रपिता सुभाष बाबू ने कहा था कि हम हिंदुस्तान की आजादी की लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, इस यज्ञ में हमें आप, आपका आशीर्वाद चाहिए। इसके बाद फिर आगे बढ़कर देखो कि सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू के रिश्ते की अगली कड़ी ऐसे शुरू होती है कि जब सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष होते हैं तो उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को प्लानिंग कमेटी का चेयरमैन बनाया, और जब सुभाष चंद्र बोस के अगेंस्ट काउंटर स्टेटमेंट की घड़ी आती है तो जवाहरलाल नेहरू साइन नहीं करते। जब सुभाष चंद्र बोस की कार्यकारिणी के सदस्य उनके खिलाफ सामूहिक इस्तीफा कर रहे हैं तो जवाहरलाल नेहरू उसका सदस्य नहीं होते।
जवाहरलाल नेहरू जब जेल में थे, उनकी पत्नी बहुत ही गंभीर तरीके से बीमार हो गई, तो उनका इलाज कराने के लिए सुभाष चंद्र बोस गए थे। जब वो ज्यादा गंभीर हो गई तो फिर जवाहरलाल नेहरू को अंग्रेजों ने रिहा कर दिया, तो फिर जवाहरलाल नेहरू भी गए थे। और उसके बाद फिर सुभाष चंद्र बोस ऑस्ट्रिया चले गए, और ऑस्ट्रिया में भी जब थे सुभाष चंद्र बोस तो उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को चिट्ठी लिखा कि मैं यहाँ आ गया हूं, लेकिन फिर भी यदि कोई जरूरत पड़े तो जरूरत पड़ने के बाद मुझे बुलाने में संकोच मत करिएगा। खैर, जवाहरलाल नेहरू की पत्नी का देहांत हो गया वहीं पर, और तब सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू ने मिलकर सब उनका संस्कार किया। दोनों के बीच के रिश्ते के ऊपर अगली कड़ी की ओर जब जाएंगे तो आप देखेंगे कि जब सुभाष चंद्र बोस ने इंडियन नेशनल आर्मी बनाया तो उस इंडियन नेशनल आर्मी की सेना का एक रेजिमेंट का नाम उन्होंने नेहरू रेजिमेंट रखा, एक रेजिमेंट का नाम उन्होंने गांधी रेजिमेंट रखा, एक रेजिमेंट का नाम उन्होंने मौलाना आजाद के नाम पर रखा और एक लक्ष्मीबाई के नाम पर रखा। उसके बाद फिर अगले चरण में चलकर देखो कि जब ये प्रक्रिया इनकी नहीं कामयाब हो पाती है तो प्रक्रिया के नहीं कामयाब होने के बाद सुभाष बाबू का देहांत हो गया, शहीद हो गए। उनकी शहादत को लेकर नेहरू की प्रतिक्रियाओं के बारे में कहा जाता है कि मतलब नेहरू रोने लगे थे वगैरह वगैरह। खैर उसको छोड़िए। इंडियन नेशनल आर्मी के अधिकारियों के ऊपर लाल किला से मुकदमा चलाने का निर्णय लिया सरकार ने। क्यों? क्योंकि वो उनको कठोर पनिशमेंट देकर एक स्ट्रांग मैसेज सेंड करना चाहते थे कि तुम यदि साम्राज्य के खिलाफ बगावत करोगे तो तुम्हारे खिलाफ क्या कार्रवाई हो। अगला पॉइंट कि जब उनके ऊपर मुकदमा चलाया गया लाल किला से, तो उस मुकदमे के खिलाफ दो तरह की प्रतिक्रियाएं हुई। एक प्रतिक्रिया हुई कि कांग्रेस की ओर से एक बचाव कमेटी का गठन किया गया, जिसमें वकीलों की एक टीम बनाई गई जिसका नेतृत्व भोला भाऊ देसाई कर रहे थे और उसमें जवाहरलाल नेहरू शामिल हुए। वो जवाहरलाल नेहरू जिन्होंने कि असहयोग आंदोलन के दौरान वकालत का काम नहीं करेंगे का निर्णय लिया था, वो पूरे जीवन में एक बार ही फिर वकील का चोगा पहन के उतरे थे अदालत में। और उन्होंने ये रखा था प्रस्ताव, अपनी बहस में ये पॉइंट रखा कि इन लोगों के ऊपर सरकार ने राजद्रोह का आरोप लगाया है। राजद्रोह का आरोप लगाना बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि ये वो लोग हैं जिन्हें कि अंग्रेजों की सेना के अंदर काम करते हुए जापानियों ने प्रिजनर ऑफ वॉर बनाया था, और प्रिजनर और वॉर, प्रिजनर ऑफ वॉर ने आगे चलकर एक नई सरकार की सेना की सदस्यता ज्वाइन की। एक नई सरकार बनी जिस सरकार को दुनिया के कई देशों ने मान्यता दिया। उस मान्यता प्राप्त सरकार के मुखिया के आदेशानुसार एक युद्ध हुआ।
जिस युद्ध में इनकी जीत नहीं हो पाई और अब ये आपके युद्धबंदी हैं। क्योंकि अब ये आपके युद्धबंदी हैं तो ऐसे स्थिति में आप इनके खिलाफ कोई राजद्रोह का आरोप नहीं लगा सकते। ये इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक युद्ध के बाद, जिस युद्ध के ये बंदी हैं उस युद्ध के खत्म हो जाने के बाद रिहा होने के हकदार हैं, आप इन्हें रिहा करिए। एक तरफ नेहरू और भूला भाई देसाई जैसे लोग कोर्ट में बहस कर रहे हैं और दूसरी तरफ जनता सड़कों पे खड़ी है। अब पूरे हिंदुस्तान में नारा गूंज रहा है, सहगल ढिल्लो शाह नवाज, लाल किले से आई आवाज, सहगल ढिल्लो शाह नवाज, लाल किले से आई आवाज, सहगल ढिल्लो शाह नवाज। अब देखोगे कि कहानी हमारी कुछ इस तरीके से आगे बढ़ रही थी। तब लास्ट पॉइंट इस संदर्भ में यह है कि जवाहरलाल नेहरू सुभाष चंद्र बोस की बेटी के पालन पोषण के लिए एक ट्रस्ट बनाए और उस ट्रस्ट ने उनका पालन पोषण तब तक किया जब तक कि वो वयस्क नहीं हो, और ट्रस्ट ने जो पैसा जमा किया था वो पैसा वयस्क होने के बाद फिर उन्हीं के फंड में चला गया। हालांकि उनकी पत्नी पैसा लेने से मना कर दी है, मतलब पत्नी ने इनकी ओर से कोई सहायता नहीं लिया, लेकिन बेटी का पालन पोषण किया था। यह मामला हुआ इस चीज का, दोनों के बीच के संबंध में सौहार्द का। डिफरेंसेस की बात तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि जवाहरलाल नेहरू सुभाष चंद्र बोस के इस आइडिया से एग्री नहीं करते हैं कि फासिज्म एंड कम्युनिज्म के बीच में कोई मिडिल पाथ निकल सकता है। जवाहरलाल नेहरू सुभाष चंद्र बोस के अध्यक्ष के पद के चुनाव के वक्त इस्तेमाल किए गए राइटिस्ट वर्सेस लेफ्टिस्ट के शब्दकोश से बिल्कुल असहमत थे। जवाहरलाल नेहरू कहते थे कि सुभाष बाबू, यदि आपको कांग्रेस के अध्यक्ष के पद के लिए मतदान करवाना है तो कार्यक्रम की बात करिए, शब्दकोशों में मत उलझाइए। जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस की वर्किंग कमेटी से रिजाइन भी किया, लेकिन सामूहिक तरीके से नहीं। मतभेदों की बात मैं बता चुका हूं। तो ये दोनों बातें हो गई। आज की चर्चा मैं अब यहीं पर रोक देता हूं। इस तरीके की चर्चाओं के अंतर्गत कई सारी ऐसी बातें होती है जिन बातों से कई लोगों के इमोशन जुड़े होते हैं। माफ करिएगा, मैं आप में से किसी के इमोशन के साथ नहीं रह पाया यदि तो, लेकिन मैं अपनी ओर से अंतिम स्टेटमेंट यही दूंगा कि सुभाष चंद्र बोस का जो व्यक्तित्व था, उस व्यक्तित्व के निर्माण में कई सारे डायमेंशंस थे। मुझे कभी सुभाष चंद्र बोस के अंदर बिस्मार्क नजर आता है, जो कहता है कि बहस और मुबाहिसों से इतिहास नहीं लिखा जाता, इतिहास लिखा जाता है रक्त और लौह से। और इसी तरह का स्टेटमेंट सुभाष बाबू दे रहे हैं। मुझे सुभाष बाबू के अंदर कभी कृष्ण का व्यक्तित्व नजर आता है, वो गीता से बहुत ज्यादा प्रभावित कि अपना कर्म ही हमारा योग है और कर्म के योग पर चलते हुए प्रचंड पराक्रम का प्रदर्शन करते हुए यदि हमारी अंतिम गति आती है तो इससे ज्यादा आदरणीय और सौभाग्य की कोई बात नहीं। सुभाष चंद्र बोस के व्यक्तित्व पे विवेकानंद का बहुत गहरा असर। विवेकानंद के प्रभाव को आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि स्वयं सुभाष चंद्र बोस ने कहा कि यदि मेरे सामने में ऐसी कोई दुविधा की स्थिति आ जाएगी कि मैं कांग्रेस का सेशन या रामकृष्ण मठ का सेशन छोड़ दूं, किसे छोड़ना हो, तो मेरा मन हमेशा कहेगा कि मैं कांग्रेस के बजाय रामकृष्ण मठ के सेशन में शामिल हो सकता। इसके बाद फिर जैसे जैसे विवेकानंद, जैसे जैसे सुभाष चंद्र बोस अपने मेच्योर एज में जाते हैं, वैसे वैसे उनके ऊपर समाजवादी विचारधारा, कार्ल मार्क्स आदि का प्रभाव पड़ने लगता है। और फिर जब सुभाष बाबू 1930 के दौर में पहुंचते हैं तो देखते हैं कि हिटलर और मुसोलिनी जैसा व्यक्ति अपने अपने देशों में नेशनल सोशलिस्ट पार्टी के नाम से मोर्चा बनाकर आता है और देश के लिए जो सोच रहा है, जो कर रहा है, वो कर रहा है। सुभाष बाबू इन सब के प्रति भी ओपन है और सबके विचारों को पढ़ के समझने की कोशिश कर रहे हैं। समझने की कोशिश करते हुए बस हम ये बात कह सकते हैं कि सुभाष बाबू के विचारों में जो एक रचनात्मकता है वो तो मौजूद है, लेकिन रचनात्मकता अभी स्थिर नहीं हुई थी। यदि हम गांधी और सुभाष बाबू को एक दूसरे के आमने सामने कर दें और कहें कि विचारों में गहराई किसके ज्यादा है, मुझे यह बात कहने में संकोच नहीं होगा कि गांधी में। नमस्कार।